दोस्तों rattanindia power की बात करें तो स्टॉक के अंदर आज लोअर सर्किट लग रहा है, लेकिन सर्किट खुल भी रहा है। तो क्या यह वाकई में अब गिरावट की संभावना बन रही है? क्या यहाँ पे ऑपरेटर का गेम चल रहा है? क्या स्टॉक को लगातार ऊपर बढ़ाया के लेके जा सकते हैं या फिर यहाँ से भारी गिरावट हो सकती है? क्योंकि स्टॉक काफ़ी कम समय डबल हो चुका है। क्या है आगे की रणनीति? यहाँ पे मूडीज़ ने किया है बहुत बड़ा खुलासा पावर सेक्टर को लेकर। क्या है उनका खुलासा और rattanindia power क्या आने वाले समय ज़बरदस्त रिटर्न दे सकता है? वैसे आपको पता ही होगा कि जब एग्जिट पोल आया था उसके बाद में बाज़ार ने शानदार 2500 पॉइंट की तेज़ी बताई, सब कोई खुश हुआ। लेकिन जैसे ही रिजल्ट आया, रिजल्ट में बहुत ज़्यादा मायूसी हुई और बाज़ार पूरी तरह से क्रैश कर गया। कम से कम 4000 पॉइंट की भारी भरकम गिरावट के साथ बाजार ने क्लोजिंग दी और इंट्राडे में 6000 पॉइंट गिरा। बहुत ज़बरदस्त गिरावट थी, स्टॉक काफ़ी नीचे आया, लेकिन वो रिकवर हो रहे, पिछले दो दिन से काफ़ी ज़्यादा रिकवरी हो चुकी है। तो ऐसे में हमें क्या करना चाहिए, क्या ये निवेश का सही मौका है? जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से ज़रूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस पी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले rattanindia के कारोबार की बात करें तो स्टॉक की शुरुआत आज 18.95 पर हुई है। इंट्राडे का लो बना आज और आप देखें तो जो हाई है वो 20.40 का है। तो काफ़ी अच्छी तेज़ी बनी, लेकिन ऊपर के लेवल से स्टॉक नीचे आया। इस समय 19.20 के आसपास स्टॉक ट्रेड कर रहा है 3.76% की गिरावट के साथ। तो आप देख सकते हो कि लोअर सर्किट लगा, लेकिन सर्किट इस समय खुला है और यहाँ पे ट्रेडिंग हो रही है। तो काफ़ी भारी मात्रा में यहाँ पे बिकवाली भी हो रही है, लेकिन सामने कुछ खरीदारी हो रही है और इस वजह से सर्किट खुलता हुआ दिखाई देगा। वैसे इसका 52 वीक का हाई है जो 21.10 जो अभी इसने रिसेंटली बना था, उस लेवल से देखें तो स्टॉक आज लगभग 50-60 पैसे आपको नीचे दिखाई देगा। तो इसमें आपको ये भी ध्यान रखना है, इसके बीच में बाज़ार में बहुत बड़ी त्राहिम त्राहिम भी मची थी, उसके बावजूद भी स्टॉक कोई खास गिरा नहीं है। वॉल्यूम स्टेबल है यहाँ पे। पिछले एक महीने पर इसका 12 करोड़ का वॉल्यूम था, 8 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। वन वीक पहले 13 करोड़ का पूरा का पूरा डिलीवरी बेस काम हुआ और कल 10 करोड़ का डिलीवरी बेस काम हुआ था। आज अभी बाजार शुरू है, ढाई बजे के आसपास ही 9 करोड़ का वॉल्यूम हो चुका है और वॉल्यूम बढ़ने की संभावना पूरी दिख रही है। अब इसके बीच में जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, मूडीज़ की तरफ से जो लेटेस्ट रिपोर्ट जारी की गई है, आने वाले 7 सालों में अगर आप देखें तो करीब 360 बिलियन इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत पड़ेगी कोल और रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर के अंदर। तो काफ़ी बड़ा निवेश होगा और रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर के साथ में कोल पावर प्लांट की कैपेसिटी भी बढ़ती हुई दिखाई देगी, ये मूडीज़ का कहना है। क्योंकि 2030 तक के लिए 500 गीगावाट की कैपेसिटी को पाना है रिन्यूएबल एनर्जी के माध्यम से, उसका टारगेट रखा और 44 गीगावाट होगी कोल बेस्ड पावर प्लांट की कैपेसिटी, ये अंदाजा है।
तो मूडीज की तरफ से जो एक अंदाज़ा लगाया गया है कि आने वाले समय रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर और इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन प्रोजेक्ट के लिए करीब 190 बिलियन डॉलर से लेकर 215 बिलियन डॉलर के निवेश की जरूरत पड़ेगी 2030 तक के लिए। तो मूडीज की रेटिंग की तरफ से ये जानकारी दी गई है। इसके अलावा 150 बिलियन डॉलर से लेकर 170 बिलियन डॉलर का जो निवेश है वो इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन इंफ्रास्ट्रक्चर सपोर्ट के लिए भी ज़रूरत पड़ेगी। तो इंडिया ने अपना टारगेट सेट किया 2030 तक 500 गीगावाट की कैपेसिटी को पाना है और इसके लिए एनुअल कैपेसिटी कम से कम 44 गीगावाट की ऐड करनी होगी, तब जाके उस गोल को अचीव किया जा सकता है। तो मूडीज का कहना है कि काफ़ी ज़्यादा निवेश की ज़रूरत पड़ेगी इस गोल को अचीव करने के लिए। इसके अलावा सिर्फ रिन्यूएबल एनर्जी के माध्यम से ऊर्जा की ज़रूरत को पूरा नहीं किया जा सकता, कोल बेस्ड पावर कैपेसिटी को भी बढ़ाना होगा, उसका भी रोल मेन है। और आने वाले समय 2030 तक के लिए जो भी बिजली का खपत बढ़ेगी उसको पूरा करने में कोल का योगदान भी आगे जारी रहेगा। तो मूडीज़ का कहना है कि यहाँ पे आने वाले समय 40 से लेके 50 gigawatt coal based power plant capacity को आने वाले 5 साल से लेके 6 साल में बढ़ाना होगा। यानी कोल बेस्ड पावर प्लांट की जो एनुअल ग्रोथ है वो भी 5 से 6 परसेंट बढ़ेगी, तभी इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन को फुलफिल किया जा सकता है। तो मूडीज़ का कहना है कि एक तरफ तो रिन्यूएबल की कैपेसिटी को बढ़ाना होगा और साथ में कोल बेस्ड पावर प्लांट की कैपेसिटी को बढ़ाना होगा और इसके लिए भारी भरकम निवेश की जरूरत होगी, तब जाके ये जो सपना है वो पूरा हो सकता है। तो मूडीज़ का कहना है कि रिन्यूएबल एनर्जी को प्रमोट करने के लिए कोल को साइडलाइन नहीं किया जा सकता, उसका रोल भी मैं के मेन है। आने वाले समय में जैसे भी जैसे ज़रूरत पड़ेगी कोल बेस्ड कैपेसिटी को भी बढ़ाना होगा। लेकिन साथ में मूडीज़ का ये भी कहना है कि ये बात अलग है कि इन्वेस्टमेंट ज़्यादा करके रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर में ही लाना होगा, क्योंकि ये आने वाले समय सरकार उसकी कैपेसिटी को बढ़ाना चाहते हैं, तो सरकार को उसके लिए डेट फाइनेंस के माध्यम से हो दूसरे और रास्ते से हो फंड लाना होगा, नया निवेश लाना होगा, तब जाके इस गोल को अचीव किया जा सकता है। तो कुल मिला के ये जो मूडीज़ की रिपोर्ट है ये कह रही है कि आने वाले समय भी कोल बेस्ड पावर प्लांट की कैपेसिटी बढ़ेगी, ना कि घटेगी। तो ऐसे में थर्मल पावर प्लांट का जो जितने पावर प्रोजेक्ट है उनका भविष्य उज्जवल दिखाई दे रहा है। तो मूडीज़ का कहना है कि सरकार की तरफ से जो पॉलिसी सपोर्ट मिल रहा है उसकी वजह से आने वाले सस्टेनेबल एनर्जी में इन्वेस्टमेंट बढ़ सकता है। और देख सकते हो कि जो पावर कैपेसिटी देखें तो financial two thousand twenty three twenty four के दौरान करीब मिक्स कैपेसिटी 43% के आसपास रही है। सबसे बड़ी बात है कि सरकार की तरफ से जो पावर सेक्टर की कंपनियां उनको भी छूट दी जाए कि वो अपनी टैरिफ को थोड़ा सा बढ़ा सके ताकि उनको लॉस ना हो और उनका जो भी बिजली का जो खर्च है उसके सामने उनको प्रॉफिट हो, तभी इस सेक्टर में इन्वेस्टमेंट आएगा, लोग और ज़्यादा निवेश की तरफ प्रेरित होंगे। तो कुल मिला के गोल्डन अपॉर्चुनिटी है इस सेक्टर से संबंधित कंपनियों के लिए। और यहाँ पे देख सकते हो कि rattanindia power ने अपने टेंशन से बाहर निकलने के रास्ते तलाशने शुरू कर दिए हैं और ऐसे में आने वाले समय यह स्टॉक कमाल कर सकता है। लेकिन जो सबसे बड़ा सवाल निकल के आ रहा है इस समय, कि क्या इस समय rattanindia power में इस समय निवेश करना चाहिए। तो rattanindia power में एक तरह से देखें तो ऑपरेटर का गेम भी चल रहा है। स्टॉक के अंदर फिलहाल लोअर सर्किट नहीं लगने दिया जा रहा है, काफ़ी निचले जैसे लोअर सर्किट लग रहा है खरीदारी निकल के आ रही है, तो हो सकता है कि स्टॉक की प्राइस और थोड़ी बढ़े। लेकिन जो रिटेल इन्वेस्टर जिन्होंने निचले लेवल से खरीदारी की है उनको अभी अपना डिसीजन लेना चाहिए, क्योंकि काफ़ी कम समय पैसे डबल हुए, हो सकता है फिर लगातार लोअर सर्किट शुरू हो जाए तो ऐसे में निकलने का मौका नहीं मिलेगा। इसलिए जब किसी स्टॉक के अंदर ऑपरेटर का गेम शुरू हो जाए तो आपको अपनी रणनीति बदलनी चाहिए। हो सकता है कि स्टॉक नीचे आए फिर आपका प्रॉफिट खत्म होगा, आप चाहे तो आधा प्रॉफिट कम से कम बुक कर सकते हैं ताकि आने वाले समय फिर आप निचले लेवल से खरीदारी भी कर सकते हैं, क्योंकि क्लियरली यहाँ पे ऑपरेटर का गेम दिख रहा है इस स्टॉक के अंदर और ये आपको संभल के चलने की जरूरत है और ये जो डील है उसके माध्यम से भी समझ में आएगा। तो देखो कि सुबह नौ बजकर पंद्रह मिनट पर ट्वेंटी पॉइंट थ्री फाइव की प्राइस से eight lakh sixty seven thousand शेयरों की खरीदारी हुई, तो नौ बजकर अठारह मिनट पर नाइनटीन पॉइंट एट फाइव की प्राइस से six lakh ninety seven thousand शेयरों की बिकवाली हुई। फिर नौ बजकर अट्ठाईस मिनट पर नाइनटीन पॉइंट फाइव फाइव की प्राइस से सेवन लाख थर्टीन थाउजेंड शेयरों की एक बिकवाली और हुई। उसके बाद बारह बजकर चौदह मिनट पर नाइनटीन पॉइंट जीरो फाइव की प्राइस से nine lakh thirty three thousand शेयरों की एक बड़ी बिकवाली हुई। फिर बारह बजकर पंद्रह मिनट पर नाइनटीन की प्राइस से सिक्स लाख सेवेंटी थाउजेंड शेयरों की एक बिकवाली और हुई। फिर बारह बजकर सत्रह मिनट पर नाइनटीन की प्राइस से eight lakh fifty nine thousand शेयरों की एक बिकवाली और हुई। और उसके बाद बारह बजकर सत्रह मिनट पर एटीन पॉइंट नाइन फाइव की प्राइस से नाइन लाख एट थाउजेंड शेयरों की एक बिकवाली और हुई और फिर लोअर सर्किट लग गया, क्योंकि लगातार आप देखें तो बारह बजे के आसपास बहुत सारी बिकवाली हुई है, किसी बड़े फंड हाउस ने यहाँ पे अपना प्रॉफिट बुक कर लिया है और ये अगर दौर आगे आगे बढ़ेगा तो फिर लोअर सर्किट लगने की संभावना बनी जाती है। फिर बारह बजकर छत्तीस मिनट पर एटीन पॉइंट नाइन फाइव की प्राइस से ट्वेल्व लाख टेन थाउजेंड शेयरों की एक बिकवाली और हुई और उसी समय बारह बजकर छत्तीस मिनट पर एटीन पॉइंट नाइन फाइव की प्राइस से twenty six lakh sixty four thousand शेयरों की एक बड़ी बिकवाली और हुई। यानी आज खरीदारी नहीं दिख रही है और यहाँ पे बड़ी बड़ी फंड हाउस की बिकवाली है, रिस्क है और इसीलिए आपको भी अगर आप शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर एक बार प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए, क्योंकि आने वाले समय यहाँ पे हो सकता है कि इसमें से आपको फिर निकलने का मौका ना मिले। लेकिन स्टॉक मजबूत दिख रहा है, आप देख सकते हैं कि जो इसके टेक्निकल इंडिकेटर बने वो, वो भी काफ़ी अच्छे बुलिश दिख रहे हैं। तो अगर हम सबसे पहले डेली लेवल पर देखें तो यहाँ पे इसकी जो समरी है वो स्ट्रॉन्ग बाय की कॉल दे रहे हैं, जो काफ़ी अच्छी बात है। इसके अलावा अगर हम यहाँ पे देखें तो इसके जो टेक्निकल इंडिकेटर्स हैं वो देख सकते हो कि स्ट्रॉन्ग बाय की ही कॉल दे रहे हैं और जो मूविंग एवरेजेस है वो बाय की कॉल दे रहे हैं। तो सिग्नल काफ़ी ज़्यादा बुलिश दिख रहे हैं। अगर हम इसको मंथली लेवल पर भी देखें तो यहाँ पे समरी आपको स्ट्रॉन्ग बाय की ही कॉल दे रहा है और अगर हम बात करें इसके टेक्निकल इंडिकेटर्स की तो वो भी स्ट्रॉन्ग बाय की कॉल दे रहा है। और अगर हम बात करें मूविंग एवरेजेस की तो वहाँ पर भी स्ट्रॉन्ग बाय की कॉल निकल के आ रही है। यानी मंथली लेवल पर सिग्नल सारे बुलिश है। ऐसे में चिंता की बात नहीं, अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो बने रह सकते हैं। अगर हो सकता है कि गिरावट शुरू होगी, थोड़े लोअर सर्किट लगेंगे, लेकिन उसके बाद स्टॉक फिर दौड़ना शुरू जरूर होगा।
और मुझे लग रहा है कि ऑपरेटर इसको अगर खींच के लेके जाए तो अपर सर्किट में भी बहुत ऊपर लेके लेके जा सकते हैं, जिसका ज़्यादा जोर है उस तरफ चला जाएगा। और इसीलिए आपको रणनीति अपनी बनानी चाहिए, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर बने रहे, शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर अपना थोड़ा सा प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.